अगर मैं आपसे कहूँ कि एक ऐसा आदमी था जो लैम्बोर्गिनी खरीदने के चक्कर में ही अपनी जान गंवा बैठा, और हमारे मन में ये ख्याल आता है कि डॉक्टर्स हमेशा सफेद कलर के ही कोट क्यों पहनते हैं, क्यों रेड ब्लू कलर के कोट नहीं पहनते। और वही कि आपको पता है कि एक ऐसी गेम है जिसमें आपको बाकायदा किसी की कार चुरानी होती है, और अगर आप चोरी करने में कामयाब हो गए तो वो कार आपकी। और ये गेम कहाँ खेली जाती है ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो बहुत ही रोमांचक होने वाला है। फैक्ट नंबर 10, कुछ लोग कहते हैं कि सोशल मीडिया समय की बर्बादी है। अगर आप लोग भी ऐसा सोचते हैं तो ये वीडियो देख लीजिए। अहमदाबाद के मणिनगर रेलवे स्टेशन के बाहर एक 14 साल का मासूम लड़का तन्मय अपने परिवार को मदद करने के लिए वो अपने पिता के स्कूटर पर कचौरियां बेचता है। तभी एक दिन किसी ने इस बच्चे का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया, और दूसरे ही दिन आप देख ही सकते हैं कि इस बच्चे के पास कितने लोग पहुंच गए इनकी कचौरी खरीदने के लिए और इसकी मदद करने के लिए। वैसे सोशल मीडिया की पावर इतनी है कि ये किसी को रातों रात स्टार भी बना सकता है और किसी को आसमान से नीचे गिरा भी सकता है। फैक्ट नंबर 9, नॉर्मली जितने भी स्विमिंग पूल होते हैं उसे ब्लू रंग के ही पेंट किए जाते हैं, जिसे हमें पानी का कलर ब्लू दिखाई देता है। पर फ्लोरिडा में रहने वाले एक बंदे के दिमाग में यह ख्याल आया कि वो क्यों ना अपना पूल रेड कलर का कर दे, और उसने अपना पूल रेड कलर का पेंट करवा भी दिया। और अभी आप देख ही सकते हैं कि ये पुल कैसा लग रहा है, जैसे ये कोई वैम्पायर का पुल हो और ये खून से भरा हुआ हो। वैसे देखा जाए तो दोस्तों ये इतना भी खराब नहीं लग रहा है। फैक्ट नंबर 8, जरा इस फोटो को ध्यान से देखना। इसमें इस व्यक्ति की गाड़ी पूरे टायर से भरी हुई है और इसकी जो मेन गाड़ी है उसी का ही टायर पंचर हो गया है। और इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि इसके पास इतने सारे टायर होने के बावजूद भी इसके पास एक भी टायर नहीं है, मतलब कि जो इस गाड़ी में फिट हो सके। इससे हमें ये बात याद आती है कि कैसे रोज हमारे साथ कई दोस्त होते हैं, पर जब भी हमें मदद चाहिए होती है तब एक दोस्त भी हमारे पास नहीं होता है। फैक्ट नंबर 7, दोस्तों रशिया में एक शो है जिसमें आपको किसी की कार चुरानी होती है। आप कहीं से भी किसी भी कंपनी की एक कार चुरा सकते हैं, बस शर्त इतना है कि आपको कार चुराने के 35 मिनट तक पुलिस से बचते रहना होता है। और अगर आप पकड़े जाने से बच जाते हो तो वो कार विनिंग प्राइस के तौर पर आपको दे दी जाएगी और कार के पैसे शो वाले देंगे। पर अगर आपको पुलिस ने पकड़ लिया तो आपको जेल हो जाएगी, पर उसमें भी कोई टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि कुछ दिन बाद आपको शो वाले ही बेल करा देंगे। दोस्तों आपको क्या लगता है कि हमारे देश में भी ऐसा शो होना चाहिए कि नहीं? इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। फैक्ट नंबर 6, दोस्तों आप लोगों ने डॉगीज की कई अलग अलग तरह की प्रजातियां जरूर देखी होगी, जिसमें से कुछ तो बेहद ही खूबसूरत होती है और कुछ तो बेहद ही खतरनाक। पर आज हम आपको कुछ अलग किस्मों का कुत्ता दिखाने जा रहे हैं जो बाकी कुत्तों से बहुत ही अलग दिखता है। अभी आप जिस कुत्ते को देख रहे हैं उसका नाम है योगी, जो अमेरिका का है, और इस कुत्ते का फेस हूबहू किसी इंसान की तरह दिखता है, जिस वजह से इसे the dog with human face भी कहा जाता है। फैक्ट नंबर 5, कौन सी सब्जी घर लानी है, जुकाम होने पर कौन सा घरेलू नुस्खा काम करेगा, या फिर किसी से अपने दिल की बात कहनी हो, हर छोटे से बड़े काम के लिए हमें माँ ही याद आती है, क्योंकि एक माँ ही है जिसके पास हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन होता है और माँ की जगह इस दुनिया में कोई भी और नहीं ले सकता। लेकिन ब्रुकलिन न्यूयॉर्क एक ऐसा शहर है जहां आपको माँ भी रेंट पर मिल सकती है। अब आपको इस बात पर यकीन ना हो, लेकिन यह बिल्कुल सच है। दरअसल नीना केली नाम की एक महिला ने न्यूयॉर्क के बच्चों के लिए एक सर्विस शुरू की है जिसका नाम है who needs a mom, यानी कि जिसे भी माँ चाहिए वो नीना को कांटेक्ट कर सकता है। इस सर्विस को शुरू करने का आइडिया नीना को तब आया जब उन्होंने अपने आसपास यंग क्राउड्स के साथ टाइम स्पेंड करना शुरू कर दिया। बच्चे उनके साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर करते थे और वो एक माँ की तरह उन्हें अच्छी एडवाइस देती थी। और जब नीना को लगा कि वो आसपास के बच्चों की प्रॉब्लम इतनी आसानी से सुलझा सकती है तो क्यों ना इसे बिजनेस में कन्वर्ट किया जाए। और फिर उन्होंने who needs a mom नाम से एक वेबसाइट खोल दी और धीरे धीरे उनकी ये वेबसाइट पूरे शहर में मशहूर हो गई। और अब नीना एडवाइस और कंसल्टेशन के लिए एक घंटे के $40 यानी कि करीब 3200 रुपये चार्ज लेती है। फैक्ट नंबर 4, दोस्तों का आपको एक बात पता है कि इंसान को हमेशा अपनी नाक विजिबल ही होती है जब तक कि वो अपनी आंखें खोल कर रखा है। हर पल हर सेकंड वो अपनी नाक को देख सकता है। लेकिन हमारे ब्रेन के पास एक पावर होती है जिसका नाम होता है अनकॉन्शियस सिलेक्टिव अटेंशन, जिसकी वजह से हमारा ब्रेन हमारी नाक को इग्नोर कर देता है और हमें वही दिखाता है जो हम देखना चाहते हैं। फैक्ट नंबर 3, जब आप हॉस्पिटल या लैब में जाते हो तो आपने देखा होगा कि सभी डॉक्टर्स और नर्स व्हाइट कलर के ही कोट पहनते हैं और कभी ना कभी आपके मन में इसको जानने का ख्याल जरूर आया होगा। तो चलिए आज मैं आपको बताता हूँ इसका कारण। दरअसल हॉस्पिटल और लैब्स में बहुत से फ्लूइड होते हैं जैसे कि मेडिकल केमिकल, जो आसानी से डॉक्टर और नर्स के कपड़ों पर लग सकते हैं। और आप जानते होंगे कि व्हाइट ही एक ऐसा कलर है जिस पर केमिकल्स और फ्लूइड आसानी से दिखाई दे जाएंगे, इसलिए डॉक्टर के लिए व्हाइट कलर चुना गया है। और दूसरा कारण ये है कि शांति और क्लीननेस को दिखाता है और ये डॉक्टर के उद्देश्य को भी बताता है। फैक्ट नंबर 2, चलिए आज बात करते हैं बुर्ज खलीफा के बारे में। वैसे बुर्ज खलीफा का नाम सबने सुना ही होगा या फिर हर किसी ने वीडियो में तो देखा ही होगा। बुर्ज खलीफा दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग है और इस बिल्डिंग पर चार चांद लगाता है इसके ऊपर होने वाला लाइटिंग शो। आपने कई बार देखा होगा कि हमारे भारत देश के इंडिपेंडेंस डे पर बुर्ज खलीफा उसके ऊपर इंडियन फ्लैग बनाकर हमें विश भी करता है। पर क्या आपको पता है कि बुर्ज खलीफा पर सिर्फ 3 मिनट के लिए कंपनी की एड चलाने के 50 लाख रुपए चार्ज करती है और तो और ये वीकेंड पर इसकी प्राइस 70 लाख रुपए तक चली जाती है। फैक्ट नंबर 1, अगर मैं आपसे कहूँ कि एक ऐसा आदमी था जो लैम्बोर्गिनी खरीदने के चक्कर में अपनी जान ही गंवा दी, यदि आपको यकीन ना हो रहा हो तो मैं आपको बता दूं कि यह सच है। दरअसल जिम्बाब्वे में रहने वाला एक आदमी था जिसे लैम्बोर्गिनी चाहिए थी और वो भगवान पर कुछ ज्यादा ही भरोसा रखता था, इसलिए इसने एक बार अपने दोस्तों से शर्त रखी कि जब तक भगवान उसे लैम्बोर्गिनी नहीं दे देते तब तक वो उपवास रखेगा और चाहे कुछ भी हो जाए वो अपना उपवास नहीं तोड़ेगा। और जैसा उसने कहा था बिल्कुल वैसा ही उसने किया, 40 दिन तक उपवास रखा और फिर इसके बाद इसे लैम्बोर्गिनी तो नहीं मिली पर मौत जरूर मिल गई।
और मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि भगवान भी उसे ही देता है जो मेहनत करता है, परिश्रम करता है। बिना मेहनत के जितनी भी मर्जी प्रार्थना कर लो, भगवान कुछ भी नहीं देने वाला है। इसलिए दोस्तों आज से ही अपने सपनों को हासिल करने में लग जाओ। क्या पता कल आपके पास भी लैम्बोर्गिनी हो, वो भी आपके मेहनत के पैसों की। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी इंटरेस्टिंग वीडियो। अगर ये पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल में नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही नए नए अमेजिंग और रहस्यमय फैक्ट्स के वीडियो लाते रहते हैं।